अब मैं तुम्हें बस इतना ही बताना चाह रहा हूँ कि तुम कुछ भी करना, कुछ भी करना सिंपली बच्चे बार बार पूछते रहते हैं कि सर तीन से चार महीने में कोर्स ये हो जाएगा क्या पूरा? देखो मैं तुम्हें सिंपल कहता हूँ, कोर्स हो जाएगा, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोर्स भी हो जाएगा, इवन तुम्हारी अस्सी की स्पीड भी आ जाएगी, सौ की स्पीड भी आ जाएगी, बट ये ऐसे मैटर पे तुम्हारी स्पीड आएगी जो तुम पहले से प्रैक्टिस कर चुके हो। लेकिन जिसकी तुम्हारी पहले से प्रैक्टिस नहीं है, जिसे तुमने एक बार भी लिख करके नहीं देखा है, ऐसी वर्ड पे तुम वही पचास साठ पे आ जाओगे। तो अगर कोई बच्चा ये सोचता है या कोई टीचर ये कहता है कि हम तो तीन चार महीने में तैयारी करा देंगे, तो ये देखो भाई पॉसिबल नहीं है, चाहे पाँच छः घंटे भी प्रैक्टिस कर लेना, नया मैटर आएगा तो डर लगेगा। पाँच छः महीने केवल आपको एक कॉन्फिडेंस देने के लिए काफ़ी होते हैं, बट प्रॉब्लम यहाँ पर ये आ जाती है कि अननोन मैटर पे ये पॉसिबल नहीं हो पाता है। अब देखो सिंपल सी बात है, कोई बच्चा ये है कि चार घंटे पढ़ता है, छः घंटे पढ़ता है, आठ घंटे पढ़ता है। अब छः आठ घंटे तुम केवल shorthand ही थोड़ी करोगे, रिटन भी है, अदर सब्जेक्ट भी हैं, सारे प्रिपेयर करने हैं। तो एक shorthand सब्जेक्ट के लिए दो से तीन घंटे हम मैक्स निकाल पाते हैं। दो से तीन घंटे भी कौन बच्चा निकाल पाता है? जो बहुत ही डेडिकेटेड बच्चा होता है। तो डेडिकेटेड बच्चे भी हो, चाहे आप थोड़े से रेकलेस भी हो, थोड़े से रैश भी हो, लेकिन प्रॉब्लम वहाँ आती है जहाँ पर आपके पास समय कम हो, तो आप जो है थोड़ी सी टेंशन में रहने लगते हैं, आपका सब्जेक्ट क्लियर नहीं हो पाता है। मेरी सलाह सिंपल है कि अगर आप ssc shorthand या stenographer के लिए या फिर किसी भी एग्जाम के लिए shorthand सीखना चाहते हैं तो छः से आठ महीने तो basic लेकर के चले और मिनिमम एक साल लेकर के चलें, ताकि आप टेंशन फ्री होकर के किसी भी skill test में बैठ सकें। हाँ, अगर दो तीन महीने में basic करके दो तीन महीने एडवांस करके अगर आप skill test दे सकते हो, पूरी तैयारी आप इसी कर सकते हो, आपका रिटर्न पहले से तैयार रखा है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अपने टीचर से जाकर के कहो सर मुझे इसी बार निकालना है, ठीक है, तो वो तैयारी कराएंगे तुम्हारी। बट देखो मैं क्लियरली कहता हूँ, चांसेस बेहद कम है, बिना बात स्ट्रेस मत लेना, क्योंकि उस पढ़ाई का कोई फ़ायदा नहीं होता जो आपको फल नहीं देती, ठीक है, या ऐसी पढ़ाई जो कि आपको टेंशन दे, जो आपको रेगुलर लाइफ में क्या डिसीजन कैसे लेना है ये ना सिखाए, ऐसी पढ़ाई का कोई फ़ायदा नहीं होता। तो ये बात ध्यान रखनी है, केवल मन से पढ़ो, रेगुलर रहो, थोड़ा सा टाइम लेकर के पढ़ो, तो एक से दो साल के गैप में सारे सब्जेक्ट भी कवर होंगे और अच्छे से अच्छे लेवल की जॉब भी लगेगी। बार बार टेंशन में आकर के एक दो महीने में पेपर है, एक दो महीने में पेपर है, इसी बात की रट लगाए रखोगे तो फिर लाइफ में कोई जॉब हाथ नहीं लगेगी और एज निकल जाएगी। इसीलिए रिलैक्स माइंड से एक बार लग करके सब्जेक्ट तैयार कर लो, फिर मार्केट में किसी भी जॉब के नाम का कोई भी प्रोडक्ट आ जाए उसे अपने घर ले आना, कोई प्रॉब्लम तुम्हें नहीं आएगी, ठीक है।